Hello everyone, welcome back to Shazil sir classes. क्या हाल चाल है आप लोगों के? मुझे पूरी उम्मीद है बेटा सब बढ़िया हो गए और अब तक जितना भी आपको पढ़ाया गया है वो सब आपने पढ़ ही लिया होगा। तो सुनो ध्यान से क्या कहा मैंने, सुनो ध्यान से। आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास का, जिसका नाम है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बोर्ड्स में क्वेश्चन अच्छे खासे आते हैं, हर कंपटीशन में, मेंस हो नीट हो। अब तुम्हें करना क्या है? करना सिर्फ इतना सा है कि जो मैं पढ़ाऊंगा उसको सुनना है और उसके नोट्स बनाने हैं, और जो डाउट हो वो तुम मुझसे कभी भी पूछ सकते हो ऐप के थ्रू, या फिर अगर ये यूट्यूब पे अपलोड हुआ तो यूट्यूब के थ्रू। ठीक है बेटा, अब सुनो ध्यान से, आज का जो लेक्चर है वो बिल्कुल ही बेसिक लेक्चर है। जो बच्चा बिल्कुल नाइन्थ पास होगा उसके भी समझ में आएगा, टेंथ पास होगा उसके भी, तो इलेवेंथ पास वाले के तो आ ही जाना चाहिए। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन। कोई आपसे पूछे कि बेटा बताओ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्या बला है, क्या कहोगे? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री साइंस की वो ब्रांच है, या कह सकते हो केमिस्ट्री की वो ब्रांच है जिसमें हम एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं और उसके इंटर कन्वर्जन के बारे में पढ़ते हैं। और मेनली कौन सी एनर्जी बेटा, हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिकल और केमिकल, कि कैसे हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल में कन्वर्ट करें और कैसे केमिकल को बोलो ना इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करें। तो सुनो ध्यान से, लिख लें आप इसके अंदर, the branch of chemistry that deals with, लिखते रहो साथ साथ, the branch, the branch of chemistry, बेटा साथ के साथ नोट्स बनाते रहें आप लोग। The branch of chemistry that that deals with deals with the branch of chemistry that deals with study of study of study of energy, study of energy, energy भी कौन सा, electrical and chemical and their interconversion, and their and their interconversion. ठीक है बेटा, याद रखना, and their interconversion is called, क्या कॉल्ड, is called, क्या कॉल्ड बेटा, is called electro, is called electrochemistry. बेटा ये बात समझ में आ गई तो बात क्लियर हो गई होगी। केमिस्ट्री की वो ब्रांच जिसमें हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी और केमिकल एनर्जी के बारे में पढ़ेंगे और उसके इंटर कन्वर्जन के बारे में पढ़ेंगे। अब सवाल ये उठता है, क्या सवाल उठता है बेटा? सवाल ये उठता है कि कन्वर्जन होगा कैसे? तो सुनो ध्यान से, conversion of energy take place, conversion, conversion of energy सुनते रहो ध्यान से, conversion of energy take place, क्या कहा मैंने? Take place via via redox, नाम तो सुना ही होगा, via redox reaction, via redox reaction. तो तुम्हारे क्वेश्चन का जवाब तुम्हें मिल गया कि कन्वर्जन कैसे होगा। कन्वर्जन Redox reaction से होगा। अगर Redox reaction होगी तो कन्वर्जन होगा, और अगर नहीं हुई तो कन्वर्जन भी नहीं होगा। क्लियर है? अब ये बात तो हो गई। अब सर कहां पर होगा, किस डिवाइस में होगा, तो वो भी सुन लें आप। The device in which, the device, the device, the device in which, the device in which conversion, the device in which conversion of energy, conversion of energy take place, conversion of energy take place is called, क्या कॉल्ड बेटा? Is called, is called cell. तो याद रखना, the device in which conversion of energy take place, उसको हम क्या बोलेंगे? सेल बोलेंगे। अब सेल कितने टाइप के होते हैं सर, सुने आप ध्यान से। Cell are of, cell are of two प्रकार, cell are of two types. ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई। सेल कितने टाइप के होंगे? Cell are of two type. कौन कौन से होंगे भाई? सबसे पहले हम बात करेंगे इसके अंदर इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोकेमिकल, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, और सेकंड कौन सा होगा इसके अंदर? सेकंड आपका होगा इलेक्ट्रोलाइटिक। बेसिकली यही दो होते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, और भी होते हैं ब्रॉडली आपके यही दो, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, सेकंड कौन सा बताया? Electrolytic cell. अब सुनो बेटा ध्यान से, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल क्या करता है? इलेक्ट्रोकेमिकल सेल केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करता है, और इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्या करता है? इलेक्ट्रिकल को केमिकल में करेगा। बात समझ में आ गई? इसमें क्या होगा? केमिकल टू इलेक्ट्रिकल, इसमें क्या होगा? Electrical to chemical. ये सब हम बाद में पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, आज बस इंट्रोडक्शन है, मैं लिखवाऊंगा अभी बाद में। अब हम बात करेंगे इसके अंदर सबसे पहले कि भाई Redox reaction क्या होती है। नाम तो सुना ही होगा, Redox reaction के नाम से सब वाकिफ हो गए, तो मुझे फटाफट बता दें बेटा आप लोग कि Redox reaction क्या होती है। हेडिंग लिखिए आप, हेडिंग क्या है बेटा? Redox reaction. बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं तो ध्यान से आप सुनते रहें।
Redox reaction तो सबको पता है कि सर जी वो रिएक्शन जिसमें ऑक्सीडेशन भी हो और रिडक्शन भी हो और दोनों एक साथ हो, तो those reactions in which oxidation and reduction take place simultaneously. सुन लो ध्यान से, those reactions, those reactions, जिसको नहीं पता वो लिख लो, those reactions in which, those reactions in which oxidation, those reaction in which oxidation and reduction, those reaction in which oxidation and reduction, in which oxidation and reduction take place, take place कैसे? टेक प्लेस एक साथ, टेक प्लेस साइमल साइमल्टेनियसली। तो याद रखो जिसमें क्या हो, ऑक्सीडेशन भी हो और रिडक्शन भी हो और दोनों एक साथ हो, साइमल्टेनियस का मतलब एक साथ, उसको हम क्या बोलेंगे? आर कॉल्ड, क्या कॉल्ड बेटा? Are called, are called redox reaction, are called redox, are called redox reaction. तो मुझे पूरी उम्मीद है ये बात समझ में आई गई होगी कि Redox reaction क्या होती है। नहीं लिखा तो लिखो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो अगर ले सकते हो तो, ठीक है। आगे बढ़ें अब, चलो ध्यान से, यहाँ पर बेटा दो चीजें आई हैं। पहली चीज क्या आई आपका? ऑक्सीडेशन। तो फटाफट मुझे बताओ कि ऑक्सीडेशन क्या होता है। ऑक्सीडेशन क्या होता है बेटा, जल्दी बोलो, नाम तो तुमने सुना ही होगा। ऑक्सीडेशन क्या होता है? Redox reaction वो जिसमें ऑक्सीडेशन भी हो और रिडक्शन भी हो। अब बात ये उठती है कि भाई Redox reaction तो समझ में आ गई कि जिसमें ऑक्सीडेशन भी हो और रिडक्शन भी हो, अब ऑक्सीडेशन क्या बोला है? तो सुनो ध्यान से, ऑक्सीडेशन बस दो बात याद रखो। क्या था पहले आपका? Loss of electron, loss of electron. कभी भी अगर इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो वो क्या होगा आपका, उसका होगा ऑक्सीडेशन, या फिर आप कह सकते हो increase, increase in oxidation, increase in oxidation, increase in oxidation state, increase in oxidation state या फिर ऑक्सीडेशन नंबर। तो याद रखना कभी भी अगर ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होता है तो इसका मतलब उसका क्या हुआ है बेटा, इसका मतलब उसका हुआ है ऑक्सीडेशन। समझो ध्यान से, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा जिंक, ये जिंक है, जिंक पे कितना चार्ज है बेटा, जीरो चार्ज है। अब क्या हुआ, जिंक आपका कन्वर्ट हो गया किसके अंदर बेटा, Zn two plus के अंदर और दो इलेक्ट्रॉन निकल गए। तो सुन लो ध्यान से, आंखों का इस्तेमाल करो और बताओ मुझे यहाँ पर क्या हुआ बेटा, यहाँ पर क्या हुआ? यहाँ पर हुआ आपका increase in oxidation number, zero से किसमें गया? प्लस टू में। तो यहाँ हुआ आपका increase in oxidation, oxidation number. तो बात समझ में आ गई यहाँ पर, यहाँ क्या हुआ आपका इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर, और जब भी ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होगा वो क्या होगा बेटा, वो होगा आपका ऑक्सीडेशन। और सुनो यहाँ पर ध्यान से, हमने लिखा सोडियम, सोडियम पे से तुमने क्या करा, इलेक्ट्रॉन निकाला, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन तुमने निकाला सोडियम पे क्या आ गया बेटा, पॉजिटिव आ गया। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा जब भी ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होगा, यहाँ कितना था जीरो, वहाँ कितना था आपका प्लस वन, तो यहाँ पर भी क्या हुआ आपका इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट या नंबर, तो ये भी क्या हो गया आपका, ये भी हो गया आपका ऑक्सीडेशन। और सुनो ध्यान से, हमने यहाँ लिखा H plus, H plus बाद में देखेंगे, हमने यहाँ पर लिखा आपका Cl minus, और Cl minus से आपने इलेक्ट्रॉन निकाला, बिल्कुल सही, यहाँ टू कर दो चलो, और यहाँ जीरो हो गया, ठीक है बेटा। माइनस से किस में गया, माइनस से किस में गया, माइनस से जीरो में गया। पहले नेगेटिव चार्ज था और नेगेटिव चार्ज हटाना है मुझे, मतलब मुझे इसको क्या करना है बेटा, नेगेटिव चार्ज हटाऊंगा तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, तो माइनस वन से जीरो में गया। यहाँ पर भी क्या हुआ बेटा, यहाँ पर भी हुआ आपका increase, increase in oxidation, increase in oxidation number, और इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर क्या बताया मैंने आपको, मैंने बताया ऑक्सीडेशन। क्लियर हो गया यहाँ तक बात, भूलोगे तो नहीं, याद रखना हमेशा के लिए। क्लियर। अब हम बात करते हैं कि भाई रिडक्शन क्या होता है, जल्दी बताएं आप लोग रिडक्शन क्या होगा। तो लिखें आप रिडक्शन। रिडक्शन बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जा रहा है तो इसलिए ध्यान से आप सुने। हम बात करने वाले हैं रिडक्शन। तो सब लोग जानते हो रिडक्शन क्या होता है बेटा। रिडक्शन होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्या कहा मैंने, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, या फिर कह सकते हो decrease, decrease in oxidation state. Electron का गेन करना या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट का डिक्रीज हो जाना, उसको हम क्या बोलेंगे बेटा, उसको हम बोलेंगे रिडक्शन। नहीं आई बात समझ में? तो देखो ध्यान से, हमने यहाँ पर लिखा suppose Z N two plus, Z N two plus किस में गया बेटा, जेड एन टू प्लस गया जेड एन में। कैसे गया? ये गया आपका दो इलेक्ट्रॉन को गेन करके, इसने दो इलेक्ट्रॉन गेन करे, इसमें चला गया इसके अंदर। तो यहाँ आप ध्यान दें, यहाँ कितना है प्लस टू और यहाँ कितना है जीरो, तो इसमें क्या हुआ बेटा, प्लस टू से जीरो में गए। तो बताएं आप ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हुआ या डिक्रीज? तो यहाँ पर क्या हुआ बेटा, ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो गया? ऑक्सीडेशन नंबर आपका डिक्रीज। और जब भी ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज होगा वो क्या होगा बेटा? रिडक्शन। तो उम्मीद करता हूँ ये बात आपके समझ में आ ही गई होगी, सिंपल सी बात थी। चलो बहुत अच्छी बात। और देखें आप, हमने यहाँ लिखा H plus, इसने क्या करा? इलेक्ट्रॉन को गेन करा और यहाँ पर बन गया H2। चाहो तो यहाँ भी टू लगा दो, ठीक है बेटा। तो देखो यहाँ पर, यहाँ कितना था? जीरो, यहाँ कितना था? प्लस वन, यहाँ पर भी क्या हुआ आपका? डिक्रीज। क्या हुआ बेटा? डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट। और डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या कहा मैंने? रिडक्शन। <clears throat> क्लियर हो गई बात। अब देखो यहाँ पर है सी एल टू, इसने इलेक्ट्रॉन को गेन करा और गेन करके बेटा ये कन्वर्ट हो गया सी एल माइनस में। तो यहाँ पर तो जीरो था, अब जीरो से किस में गया बेटा? माइनस वन में गया। तो यहाँ पर क्या हुआ? डिक्रीज, यहाँ पर भी डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट। और डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या था बेटा? रिडक्शन। अब तो ये बात सबके समझ में आ ही गई होगी, किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। क्लियर है बेटा यहाँ तक बात? एकदम बिल्कुल बेसिक बात थी। चलो अच्छी बात। अब देखो ध्यान से, अब हम बात करने वाले हैं इसके अंदर किसकी बात करेंगे? हमने कहाँ तक देख लिया, ऑक्सीडेशन हो गया, रिडक्शन हो गया, चलो अच्छी बात। अच्छा एक बात याद रखो, अगर कैटाइन है आपके पास बेटा, कैटाइन क्या होती है? कैटाइन होती है पॉजिटिव चार्ज। कैटाइन क्या होता है बेटा? पॉजिटिवली चार्ज। हर चीज तुम्हें बिल्कुल बेसिक बताई जा रही है, पॉजिटिवली चार्ज। तुम्हें अगर कैटाइन को न्यूट्रल एटम में कन्वर्ट करना है, क्या कहा मैंने? अगर कैटाइन को न्यूट्रल करना है तो बताओ क्या होगा? तुम्हें क्या करना है? कैटाइन को न्यूट्रल करना है। ये बात आगे काम में आएगी बहुत। न्यूट्रल करना है तो ऑक्सीडेशन होगा या रिडक्शन? बहुत अच्छे से जानते हो तुम, कैटाइन मतलब पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव चार्ज को तुम्हें क्या करना है? न्यूट्रल। तो जब भी कैटाइन को न्यूट्रल करना होगा तो ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा? डिक्रीज होगा। और जब भी ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज होगा तो मतलब उसका क्या होगा बेटा? रिडक्शन। तो याद रखना, जब भी कैटाइन को न्यूट्रल एटम में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे हम? रिडक्शन करेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट। हम बात करते हैं एनाइन। एनाइन क्या होता है बेटा? एनाइन आपका होता है नेगेटिवली चार्ज। बहुत इंपॉर्टेंट कहानी। हमें क्या करना है? नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रल करना है। क्या करना है बेटा? न्यूट्रल। तो ध्यान से देखो, अगर मेरे पास सी एल माइनस है और मुझे क्या करना है? सी एल माइनस को सी एल में करना है। न्यूट्रल मतलब जीरो चार्ज। तो यहाँ माइनस वन था, यहाँ कितना हो गया? जीरो। जब माइनस वन से जीरो में गया तो ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज, और जब भी ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होगा तो वहाँ क्या होगा? ऑक्सीडेशन। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, आगे इसको बहुत यूज हम करेंगे। तो जब भी कैटाइन को आप न्यूट्रलाइज करेंगे तो उसका रिडक्शन होगा, और जब भी एनाइन को आप न्यूट्रलाइज करेंगे तो उसका क्या होगा बेटा? उसका होगा ऑक्सीडेशन। क्लियर है बात? चलो बहुत अच्छी बात, आगे बढ़ते हैं जरा।
अब हम बात करने वाले हैं इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म जिसको हम बोलते हैं Electrode potential. बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको ध्यान से समझें आप। क्या पढ़ना है हमें अब? इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड पोटें-, चलो Electrode potential से पहले इलेक्ट्रोड जानते हैं क्या होता है। इलेक्ट्रोड किसको बोलते हैं बेटा, सुन लो ध्यान से, बहुत बेसिक बात है, अभी समझ में आ जाएगी। वो सब्सटेंस मेनली मेटल ही होगा, लेकिन कभी-कभी नॉन मेटल के भी इलेक्ट्रोड बनते हैं, लेकिन उसमें भी मेटल तो यूज होता ही है। कौन सा? प्लेटिनम। तो सुन लो ध्यान से, वो सॉलिड सब्सटेंस, वो सॉलिड सब्सटेंस जनरली मेटल, वो सॉलिड सब्सटेंस जो क्या करे आपका, जो आपका इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ करे, उसको हम क्या बोलेंगे? Electrode. Substance that allow to flow electricity through them are called electrode. बात समझ में आ गई? वो solid substance, solid substance that allow to flow, solid, solid generally क्या होंगे? Metal. Solid substance, solid, solid substance that allow, that allow, that allow to flow, to flow electricity, that allow to flow electricity through them, that allow to flow electricity through them, through them are called, क्या कॉल्ड बेटा? Are called, are called electrodes. Clear हो गई बेटा बात? Are called electrodes, are called electrodes. तो ये बात सबके समझ में आ गई होगी कि इलेक्ट्रोड क्या होते हैं, इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। कोई डाउट है बेटा? नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है। वो मेटल सबस्टे, वो मेटल के रॉड, वो मेटल जो क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ करे फ्लो करने से, उसको हम क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रोड। अब सुने ध्यान से आप, electrode are of two type. क्या कहा बेटा मैंने? इलेक्ट्रोड्स, इलेक्ट्रोड्स आर ऑफ कितने टाइप के? Electrodes are of two type. सुन लो ध्यान से, electrode are of two types, electrode are of two types. कौन कौन से होते हैं बेटा? सबसे पहले हम बात करते हैं एनोड। एक होता है आपका एनोड और दूसरा क्या होता है बेटा? दूसरा होता है आपका कैथोड। तो याद रखना आपके इलेक्ट्रोड दो टाइप के होते हैं, एनोड और कैथोड। अब सुनो, किसी सेल में, जैसे दो सेल पढ़े हैं हमने, एक सेल में एनोड पॉजिटिव होगा, कैथोड नेगेटिव होगा, एक में कैथोड पॉजिटिव होगा, एनोड नेगेटिव होगा। किसमें क्या होगा वो आगे हम जानेंगे, अभी तुम्हें इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। बट एक बात याद रखो, एनोड पे हमेशा क्या होगा? ऑलवेज क्या होगा बेटा? हमेशा ऑलवेज ऑक्सीडेशन। कोई सा भी सेल हो, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल हो या इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हो, हमेशा जो ऑक्सीडेशन होगा वो किस पर होगा? एनोड पर। कैथोड पे क्या होगा बेटा? कैथोड पे हमेशा ऑलवेज रिडक्शन। तो ये बात याद रखना, कैथोड पे क्या होगा? हमेशा रिडक्शन होगा। इसमें कोई डाउट किसी को? कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एनोड पे क्या होगा आपका? ऑक्सीडेशन, और कैथोड पे क्या होगा? हमेशा आपका रिडक्शन। चलो बहुत अच्छी बात, कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। अब हम बात कर रहे थे Electrode potential. Electrode potential से पहले इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दो वर्ड से मिलकर बना था, इलेक्ट्रोड, दूसरा क्या? पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रोड तो समझ में आ गया। अब पहले जानते हैं पोटेंशियल क्या होता है या electric potential. Electric potential, electric potential क्या होता है या सिंपल पोटेंशियल क्या होता है या पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। पोटेंशियल तो मेजर कर ही नहीं सकते हम, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है वो आप समझें। अब समझो बेटा ध्यान से, बहुत सिंपल सी बात है। तुमने फिजिक्स पढ़ी होगी टेंथ में, वहाँ तुमने वर्ड बहुत सुना होगा इलेक्ट्रिसिटी में कि पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस। Twelfth में भी पढ़ोगे इलेक्ट्रिसिटी, उसमें भी क्या आएगा आपका? पोटेंशियल डिफरेंस। तो यहाँ मैं तुम्हें थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ कि पोटेंशियल डिफरेंस एक्चुअल में है क्या। तो सुन लो ध्यान से, ये सुने आप जानते बेटा। पहले देखो पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या होता है। चलो वो बात की बात है, पहले एग्जाम्पल समझो। यहाँ पर लिखा मैं, ये एक मेटल है, कोई एक रॉड है सपोज, इसके पास क्या है बेटा? इसके पास है आपका पॉजिटिव, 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 पॉजिटिव। या इसको ऐसे भी छोड़ो, इसको तुम ऐसे समझो। देखो यहाँ पर ये एक बड़ा सा पॉजिटिव चार्ज है, क्या है? Positive charge. यहाँ क्या रखा बेचारा छोटू सा इलेक्ट्रॉन, ये नेगेटिव चार्ज। ठीक है बेटा। अब पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में क्या होता है? इनके बीच में क्या होगा बेटा? Force of attraction. क्या होगा बेटा? फोर्स, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबको पता है, force of, force of attraction सबको पता है ना। इनके बीच में क्या होगा? Force of attraction. अब ये बड़ा सा पॉजिटिव चार्ज ना, मेटल है कोई से पॉजिटिव चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ शिफ्ट कर लेगा। अब जैसे ही इलेक्ट्रॉन इसके कांटेक्ट में आएगा, ये चाहेगा कि मैं खिंचा चला जाऊं इसकी तरफ, क्योंकि दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते, तो दोनों पास पास आना चाहेंगे। पास पास आए तो क्या हुआ, इसका डिस्प्लेसमेंट हुआ या नहीं हुआ? जल्दी बोलो ना, डिस्प्लेसमेंट हुआ या नहीं हुआ? मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं चल के यहाँ पर गया, डिस्प्लेसमेंट हुआ? बिल्कुल डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो ऐसे ही आप समझे, इलेक्ट्रॉन था जो पहले पॉजिटिव चार्ज से बहुत दूर था, मगर उससे रहा नहीं गया, तो वो पॉजिटिव के पास आ गया। अब हुआ क्या, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट हुआ। क्यों हुआ? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से। क्यों हुआ बेटा? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से। अब तुम याद करो वो दिन जब तुम टेंथ में थे या नाइन्थ में थे और तुमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? वर्क। बेटा वर्क क्या होता है? वर्क आपका होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। क्या था? फोर्स into displacement. पढ़ा था नहीं पढ़ा था? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो ये क्या होगा? वर्क। तो यहाँ पर क्या करा? इलेक्ट्रॉन ने वर्क करा। चार्ज, इलेक्ट्रॉन क्या है? चार्ज है ना यहाँ पर, तो चार्ज ने क्या करा? वर्क करा। अब सुन लो ध्यान से, पोटेंशियल, पोटेंशियल क्या होगा बेटा? पोटेंशियल आपका होगा, सुन लो ध्यान से, पोटेंशियल आपका होता है work, work per unit charge. तो सुन लो ध्यान से, कोई भी चार्ज है वो जितना मूव करेगा, एक चार्ज दूसरे चार्ज की तरफ जो अट्रैक्ट होगा या रिपेल होगा तो वो वर्क होगा, और वर्क को चार्ज से डिवाइड कर दो तो क्या हो गया? पोटेंशियल। तो ये हो गया आपका पोटेंशियल। बात समझ में आ गया था कि तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है आपका? Work per unit charge is called potential difference. Clear हो गई यहाँ तक बात, कोई किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल बेसिक मैंने बता दिया, और फिजिक्स में तो अच्छे से पढ़ ही लोगे, लेकिन ये तो याद ही रखना, ये बिल्कुल बेसिक है। अब हम बात करने वाले थे पोटेंशियल, तो हो गया Electrode potential. टॉपिक तो हमारा था इलेक्ट्रोड, Electrode potential, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। Electrode potential कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो सुने आप ध्यान से बेटा, Electrode potential क्या था, पहले इसकी लैंग्वेज समझ लो, लैंग्वेज से समझ में आ ही जाएगा, नहीं आएगा तो हम तुम्हें बताएंगे आपको इसके अंदर। तो सुने आप बेटा, the potential difference set up between, the potential difference, the potential, the potential difference, the potential difference set up, set up between electrode, electrode and electrolyte, electrode and electrolyte, electrode and electrolyte is called, is called, क्या called बेटा? Is called, is called, is called electrode potential, is called electrode potential. बात समझ में आ गई बेटा? Is called electrode potential. अब और सुनो ध्यान से, is called electrode potential. Electrode potential measured as, अभी पूरा एग्जाम्पल समझाएंगे आपको। Electrode potential measure, measure at standard state, measured at standard state, standard state is called, क्या कॉल्ड बेटा? Is called, is called, is called Standard is called standard electrode potential, is called standard electrode potential, is called standard electrode potential. अब बात आती है कि सर स्टैंडर्ड स्टेट मतलब, स्टैंडर्ड स्टेट का मतलब क्या हो गया, सुन लो ध्यान से। स्टैंडर्ड स्टेट मतलब कि टेम्परेचर कितना हो, 25 डिग्री, 25 डिग्री बोले तो बेटा 298, 298 केल्विन। प्रेशर कितना हो आपका 1 एटीएम, प्रेशर कितना 1 एटीएम। और हम बात करें आपका कंसंट्रेशन कितना हो, कंसंट्रेशन हो 1 मोल पर लीटर। तो याद रखना आपका टेम्परेचर कितना हो 25 डिग्री सेल्सियस, प्रेशर 1 एटीएम और कंसंट्रेशन मतलब मोलैरिटी 1 मोल पर लीटर। तो ये बात सबके समझ में आ ही गई होगी कि स्टैंडर्ड का मतलब क्या हो गया। बट कंफ्यूजन तो अभी ये है सर कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ही समझ में नहीं आया अभी तक। तो समझो ध्यान से, समझाते हैं हम। तो ध्यान दें आप, सपोज मेरे पास यहाँ पर है एक बीकर, बहुत ध्यान से सुनना बेटा, सिंपल सा टॉपिक है, अभी आपके समझ में आ जाएगा। तो देखो ये है बीकर, यहाँ पर मैंने क्या लिया, एक यहाँ पर है कोई इलेक्ट्रोड, कोई भी मेटल है, ये हो गया इलेक्ट्रोड। अब यहाँ पर है इलेक्ट्रोलाइट, क्या है बेटा इलेक्ट्रोलाइट। सपोज यहाँ पर है copper C U two plus, C U two plus, C U two plus. ऐसे यहाँ पर भी क्या है आपका C U two plus, C U two plus, C U two plus. ठीक है बेटा, ये कैसा है आपका, ये है आपका सपोज नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन, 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 सब जगह इलेक्ट्रॉन। यहाँ इलेक्ट्रॉन, जो नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड होता है वहां पर क्या होंगे आपके इलेक्ट्रॉन। अब सुनो बेटा ध्यान से, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव क्या होगा, नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा, और यहाँ पर क्या होगा आपका पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया था कि पोटेंशियल डिफरेंस था क्या, अभी हमने आपको बताया था बेटा, यहाँ पर आप समझें, जैसे कि ये इलेक्ट्रॉन मूव करा इसकी तरफ, तो यहाँ पर क्या हुआ आपका वर्क अपॉन चार्ज। सेम चीज आपकी हम यहाँ बात कर रहे थे। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो स्टेशनरी है वो ये है, ये मूव करेगा और यहाँ पर आपका चार्ज के लिए यहाँ पर क्या होगा आपका एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। तो ये बात आपके समझ में आ ही गई होगी। The potential difference setup between electrode, electrode and electrolyte. Electrolyte मतलब वो कंपाउंड जो आयंस में ब्रेक हो जाए, और ये आपका हो गया आयंस। अब और देखो ध्यान से एक और एग्जांपल यहाँ पर, बहुत सिंपल सी बात है, अभी आपके समझ में आ जाएगी सारी बात। तो देखो यहाँ पर एक और हमने लिया, ये आपका बीकर, यहाँ पर क्या लिया बेटा, यहाँ पर भी हमने लिया है ये। अब सपोज ये जो इलेक्ट्रोड आपके पास है, ये इलेक्ट्रोड है आपके पास पॉजिटिवली चार्ज, कैसा है, पॉजिटिवली चार्ज। तो यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पॉजिटिव, पॉजिटिव, पॉजिटिव। अब जो यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रोलाइट है उसकी नेगेटिव आयन, इलेक्ट्रोलाइट की आपकी negative ion, negative, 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 ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव। तो जब भी पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन होगा तो वहां पर क्या होगा आपका, वहां पर पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा। बात समझ में आ गई? वहां पर क्या होगा आपका, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा। और जब इलेक्ट्रोड है, एक चार्ज पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड पर है और दूसरा इलेक्ट्रोलाइट है पॉजिटिव या नेगेटिव आयन, तो वहां पर जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो उम्मीद करता हूं ये बात आपके समझ में आ गई होगी। अब सुन लो ध्यान से, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होते हैं आपके, electrode potential are of two type. क्या कहा मैंने, electrode potential are of, are of कितना टाइप बेटा, are of two type. Electrode potential are of two type. कौन कौन से? पहला आपका होगा oxidation potential, oxidation, oxidation potential. Second क्या होगा बेटा, reduction potential, reduction, reduction potential. बात समझ में आ गई यहाँ तक ये? यहाँ ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या होगा, ये अगर कॉपर इस पर डिपॉजिट होता है, C U two plus convert होता है किसके अंदर, सी यू के अंदर। तो कॉपर क्या हुआ यहाँ पर, कॉपर इस पर डिपॉजिट हो गया, या कॉपर ने इससे इलेक्ट्रॉन ले लिए, तो यहाँ पर सी यू टू प्लस का क्या हुआ, सी यू टू प्लस का यहाँ पर रिडक्शन हो गया। तो अगर किसी आयन का रिडक्शन हो रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, रिडक्शन पोटेंशियल। और किसी आयन का oxidation, suppose C L minus था और सी एल में कन्वर्ट हो गया, तो किसी आयन का अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीडेशन भी होता है, इलेक्ट्रोड पर रिडक्शन भी होता है। लेकिन मैंने क्या कहा, हमेशा एनोड पे हमेशा ऑक्सीडेशन होगा और कैथोड पे हमेशा रिडक्शन होगा। ये अभी हम आगे देखेंगे। तो बात समझ में आपके आ गई होगी। तो ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल। एक और इंपॉर्टेंट बात जो आपको आनी चाहिए वो क्या, वो ये कि कभी भी हम एब्सोल्यूट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट नहीं कर सकते। Absolute electrode potential can not be measure because, because oxidation and reduction occur simultaneously.
जब तक सर्किट पूरा नहीं होगा, ध्यान से देखो पॉजिटिव और नेगेटिव एक साथ नहीं होंगे तब तक हम क्या कर सकते हैं, हम कैलकुलेट ही नहीं कर पाएंगे। तो ये बात ध्यान रखना, अकेला रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट नहीं हो सकता, अकेला ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कैलकुलेट नहीं हो सकता। तो इसीलिए एब्सोल्यूट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट नहीं हो सकता, because oxidation and reduction occur simultaneously, they never occur alone. तो लिख लो यहाँ पर absolute electrode potential, absolute electrode potential, absolute electrode potential potential cannot be measured, cannot be measured, cannot be measured because, because, because oxidation हमेशा रिलेटिव ही निकलेगा एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, because oxidation and reduction, reduction never occur alone, never occur alone, alone, always ये कह सकते हो, always, always occur, always occur, always occur simultaneously, always occur simultaneously. तो याद रखना हमेशा एक साथ होंगे, कभी भी अकेला नहीं होगा, इसीलिए हम अकेला इलेक्ट्रोड पोटेंशियल नहीं निकाल सकते। तो यहाँ तक बात सबके समझ में आ ही गई होगी। अब हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है आपका इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। क्या बेटा?